ये देखिए, मैंने अपना फेस अब वॉश कर लिया है और अब आप डिफरेंस देख सकते हैं मेरे फेस पर कितना डिफरेंस ये मेरे फेस पर दिखा रहा है, कितना इंस्टेंट ग्लो मेरे फेस पर आ चुका है। हेलो दोस्तों, स्वागत करती हूँ आपका मेरे चैनल पर। मैं हूँ आपकी दोस्त नेहा और आज मैं आपके साथ एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो शेयर करने वाली हूँ, क्योंकि आज जो डीआईवाई मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो आपके फेस को इंस्टेंटली ग्लोइंग बनाएगा और डिफरेंस आप मेरे फेस पर देख ही सकते हैं कितना ये ग्लो मेरे फेस पर लाया है। तो बनाना इसको बहुत ही ज़्यादा आसान है, जितनी भी घर में हमें चीज़ें आसानी से मिल जाती हैं उसी से हमें बनाना है। बस आपको कॉफ़ी इसमें ज़रूरी इंग्रेडिएंट है तो कॉफ़ी आपके पास होनी चाहिए, और अगर नहीं है तो दो रुपये की मात्र कॉफ़ी का एक पैकेट आता है, आप उसे यूज़ कर सकते हैं और अपने फेस पर कुछ इस तरह का इंस्टेंट ग्लो वाला लुक ला सकते हैं। तो चलिए, वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर ले सब्सक्राइब, बेल आइकन को कर ले हिट, जिससे आगे आने वाले सारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे सबसे पहले। तो चलिए ज़्यादा आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो शुरू करते हैं।
डीआईवाई करने से पहले सबसे पहले आप अपने फेस को अच्छी तरीके से वॉश कर लें। उसके बाद जो सेकंड स्टेप में हमें लेना है वो हमें लेना है पील ऑफ मास्क। यहाँ पर आप किसी भी ब्रांड का पील ऑफ मास्क यूज़ कर सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। मैं यहाँ पर एवर यूथ का पील ऑफ मास्क यूज़ कर रही हूँ। इसे यूज़ करने से एक तो आपके जितने भी स्किन में अगर हेयर ग्रोथ है, आपके Facial Hairs हैं तो वो रिमूव हो जाएंगे और साथ ही साथ डर्ट्स भी निकल जाएगा। फिर मैंने इसमें ऐड किया है हाफ टेबल स्पून कॉफ़ी और इसे अच्छी तरीके से मिक्स करके डायरेक्ट आपको इसे अपने फेस पर अप्लाई करना है। मैं आपको बताना चाहूँगी जो कॉफ़ी होता है वो हमारे स्किन के लिए बहुत ही ज़्यादा, मतलब कह सकते हैं एक रामबाण है। अगर आपके स्किन पे स्पॉट्स हैं, डार्क सर्कल्स हैं या आपको एक्ने प्रॉन की प्रॉब्लम है तो इन सब से आपको छुटकारा मिल सकता है कॉफ़ी के थ्रू। तो यहाँ पर मैंने पील ऑफ मास्क में कॉफ़ी मिक्स करके उसे जब लगाया है तो जितने भी आपके जो Facial Hairs हैं वो भी रिमूव होंगे, साथ ही साथ अगर आपके फेस पे डॉट है तो वो भी निकल जाएगी इसके थ्रू। तो यहाँ देखिए, ये अब मैंने इसे लगाने के बाद 15 मिनट्स वेट किया है। जब ये पूरी अच्छी तरीके से ड्राई हो गया है तो मैं इसे अब पील कर लूँगी। ये देखिए, आपको यहाँ पर ऊपर से नीचे की तरफ नहीं, आपको नीचे से मतलब अपोजिट डायरेक्शन में आपको इसे उतारना है, क्योंकि इससे क्या होगा, अगर आपके Facial Hairs हैं तो वो भी इसके साथ निकल जाएंगे और जो आपकी स्किन है वो और भी ज़्यादा खूबसूरत और निखर जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, मैं इसको अच्छी तरीके से पील कर लेती हूँ। थोड़ा सा पील करने में दर्द तो होता है, लेकिन हाँ, इससे आपकी स्किन जो है वो बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ हो जाती है और बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लगती है। सेकंड स्टेप में आपको बनाना है अपने फेस के लिए स्क्रब। इसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ शुगर का।
शुगर अगर आपके पास मोटे दाने वाली है तो उसे थोड़ा सा आप क्रस्ट कर लें और अगर छोटे दाने की है तो आप उसे वैसे भी एज इट इज़ ले सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इसमें मैंने यूज़ किया है हाफ़ टेबल स्पून कॉफ़ी और उसके बाद इसमें मैं यूज़ कर रही हूँ बायो ऑयल। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी, आपके पास अगर कोई भी फेशियल ऑयल है तो आप उसे इस जगह पर यूज़ कर सकते हैं। ये ज़रूरी नहीं है कि आपको बायो ऑयल ही लेना है, आपको कोई भी फेशियल ऑयल ले सकते हैं। कोकोनट ऑयल हो गया या आपके पास आलमंड ऑयल है तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं। साथ ही इसमें आप ग्लिसरीन ज़रूर मिलाएं जिससे जो आपकी स्किन है स्क्रबिंग के साथ साथ उसमें सॉफ्टनेस भी बनी रहे। अब इस स्क्रब को आपको अपने फेस पर लगाना है और इसे लगाने के बाद अच्छी तरीके से आपको अपने फेस की स्क्रबिंग करनी है। तो यहाँ पर आप अपने हाथों का यूज़ करें और जेंटली आप अपने फेस का मसाज करें, जिससे जितने भी आपके जो डलनेस है, आपके स्किन में जितने भी डर्ट पार्टिकल्स हैं, जितने भी डार्क स्पॉट्स हैं, वो सारे रिड्यूस हो जाएं और इस स्क्रबिंग के थ्रू वो आपके फेस से बाहर आ जाए। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से आपको जेंटली अपने फेस का मसाज करना है। मसाज करने के बाद दो से तीन मिनट रखने के बाद आप इसे ठंडे पानी से धो लें। ये देखिए मैंने अपने फेस को वॉश कर लिया है और आप डिफरेंस खुद देख सकते हैं। तो चलिए अब बनाते हैं अपने फेस के लिए हम फेस पैक। इसके लिए हमें चाहिए हनी और उसके बाद हाफ टेबल स्पून कॉफ़ी। इन दोनों को अच्छी तरीके से मिक्स करके एज अ फेस पैक इसे अपने फेस पर आपको लगाना है। जैसा कि आप सभी जानते हैं जो हनी होता है वो हमारे फेस के लिए काफ़ी अच्छा होता है क्योंकि वो हमारे फेस में मॉइस्चर लाता है। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो उसमें ये बहुत ज़्यादा हेल्प करता है आपकी स्किन को हाइड्रेट बनाने में। अगर आपके फेस पर डार्क स्पॉट्स है या अगर आपके फेस पर बहुत ही ज़्यादा एक्ने प्रोन की प्रॉब्लम रहती है तो उसे भी काफ़ी हद तक ये रिड्यूस करता है। आपको बहुत ही अच्छी तरीके से इस फेस पैक को लगाना है और आपको इंतज़ार करना है इसके पाँच मिनट थोड़ा ड्राई होने का। इसे आपको पाँच मिनट लगाकर छोड़ना है। ये देखिए मैंने इसे अच्छी तरीके से लगा लिया है। अब मैं इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ूंगी।
ये देखिए मैंने अपना फेस अब वॉश कर लिया है और अब आप डिफरेंस देख सकते हैं मेरे फेस पर कितना डिफरेंस ये मेरे फेस पर दिखा रहा है, कितना इंस्टेंट ग्लो मेरे फेस पर आ चुका है। तो दोस्तों आज का आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। तो चलिए मैं आपसे फिर मिलूंगी अगली इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखें, ख्याल रखें और देखते रहिए Rj Neha Style Tips.